So dear students, again एक शांदार वीडियो में आपका सौगत है, आज के इस वीडियो लिसन में मैं बात करने वाला हो Past Tense के बारे में वो क्या चीज़ है जो पास्टेंस के बारे में आपको जानना जरूरी है जब आप स्टूरी टैलिंग करते हैं फिर पास्ट का कोई इवेंट सुनाते हैं तो आपने अक्सर देखा होगा कि हम लोग एंग रहते हैं कि यहां पर मैं क्या बोलूँगा और मैंने तो कुछ इस्टूरेंट्स को देखा है वो अक्सर प्रेज़ेंटेंस का ही यूज करके पास्ट की बातों बोल देते हैं जो पिए बहुत मेजर मिस्टेक है तो मैं आज आपको बताउँगा कि आपको कैसे पास्टेंस को पढढना है पास्टेंस को प्रैक्टिस करना है उससे पहले मैं आप सबको बताना चाहूंगा कि हम पास्टेंस को पहचानते कैसे हैं जैसे आपने कहा वह क्रिकेट खेल रहा था तो यहां पर आप देख सकते कि लास्ट में आपने था यूज किया है उससे पहले मैं आपको सबको बता कि past tense को आपको केसे पहचानना और केसे recognize करते हो चारो tenses को practice करना है जिसमें आपको simple past ये past indefinite, जिसमें आपको past continuous, जिसमें आपको past perfect और past perfect continuous tense, ये चारो tense detail with examples में आपको समझाऊंगा, साथ ही इनसे connect होने वाले words, और सबसे important is tips की कौन सा tense कहां use करना है, आपने अकसर देखा ह कि present perfect tense और simple past tense में बहुत ज्यादा students confused होते हैं, आज बताओंगा कहां आपको present simple use करना और कहां आपको present perfect use करना है, चली, तो यहां पर आप देखिए सबसे पहले, रहा था इसको देखकर आप पहचान गए कि ये past tense है, अगर मैं लिखूंगा वा cricket खेल रहा है, तो आप कहोग कि वा cricket खेल रहा था, तो इसका past के बाँ English में बनेगा he was playing cricket, या आप इसकी English बनाओगे, आपने इसकी English बना दी कि he was playing cricket, ठीके सर हम समझ गे, यहां पर ये जो was है, ये past की helping verb है, जो ये बताने का काम कर रही है कि आपका sentence past में जा रहा है, तो ये past की क्या होगी, helping verb, अगर म जाने है कि past tense मतलब की जो कम हम कर रहे थे, जो कम हम कर चुके दे, या फिर जो कम एक समय से हम कर सकते थे और कर रहे थे या जो भी हो रहा था, उस सारी situation आपकी past tense में जाती ए, तो मैं आपको बिलकुल बिना timeaları kit क्यों ये simple past tense क्यों लेकर चल रहा हो तो सबसे पहले simple past tense का structure आप लोग देखें ये आपका simple past tense का structure है जिसमे subject v2 plus object मतलब वो आपकी second form आप अप्लाई गरता है अभी कुछ student काफी समय से comment कर रहे देख सर वब लिस्ट पर वीडियो बनाई है मैं already इस पर best एक वीडियो बना चुका हूँ जिसमें काफी सारी वब मैंने स्ट्रेंट को पढ़ाई है आप हमारी जो प्ले लिस्ट है बेसिक फो न्यू स्ट्रेंट उसको विजिट करिए उसमें वीडियो आपको मिल याएगा यहां पर आपको वीडियो मतलब वब की second form जिसे वब की first form गो है तो second form क्या है went और third form क्या है gone तो आपको यह जो form है went यह अपलेएगा नहीं है ऐसे ही आपने कहा है speak एक वर्प की first form इसकी second form है spoke तो यह वर्प की second form जो है इस tense में आप यूज़ करेंगे इस बात का विश्य ध्यान आपको देना है अब यह tense कहां use होता है जो भी काम आपने किया जो भी काम आप करते थे यह दोनों situation के लिए आपको इसका उपयोग करना है तो पहली situation हम किया वाली देख ले अगर मैं आपसे कहो कि चली बताइए कल जो है मानली जी कल Friday था मैंने आपसे पूछा कि चल बताइए कल आपने क्या किया तो आपने का कल sir it was Friday so I woke up early in the morning I brushed my teeth wake up के second form अब आप कहोगे woke up I brushed my teeth I went to college I met my friends I talked with them तो यहाँ पर देख सकते हो woke up, brushed, went, met, talked यह सारी जो है वापकी second form है इसका मतलब यह हुआ कि जो भी काम आपने किया उसको बोलने के लिए simple past tense में वापकी second form आपको use करनी है अब बात करते हैं हम लोग कि कोई काम करते दे इसको कैसे use करते हैं जैसे मैंने का में वहाँ जाता था तो इस्ट्वेंट इसको भी हम लोग इसी tense में बनाते है I went there अकसर इस्ट्वेंट का एक और confusion होता है कि सर क्या हम इसको used to में बना सकते हैं लेट में टैल यू बिलकुल आप इसे चाहें तो used to में बना दे लेकिन used to और simple past tense में चोटा सा difference है जो काम आप करते थे that's okay लेकिन जो काम आप किया करते थे अगर वो आप habit को बता रहे होगी मैं पास्ट में ये काम किया करता था फिर आपके लिए सही used to माना जाता है जैसे आपने का मैं इस घर में पहले रहा करता था I used to live in this house earlier तो आप यहां यह नहीं कहोगी I lived in this house आप I lived in this house कब बोलोगे मैं पहले रहता था इस गर में earlier I lived in this house ऐसे situation में लेकिन रहा करता था या फिर आप habit को swap कर रहे होगी कोई काम आप past में किया करते थे तो वहां पर आपको used to का उपयोग करना है इस बात का आप लोग ध्यान दे इस्ट्वेंट्स में अक्सर यहां पर थोड़े से confusing situation में देखें कि वह थोड़े से confused रहते हैं तो यह आप बहुत अच्छा से समझेंगे कि यह किस तरीके सा आपका use हो रहा है दूसरे सबसे काम पूर्ण हो गया है परफेक्ट हो गया है वो आपका जो है present perfect answer जैसे रभी अभी अभी गया है अब रभी अभी गया या गया है जो भी आपने बोला देखो मैंने कहा रभी वहां कल गया और दूसरा देखना रभी वहां अभी गया इन दोनों sentences को आप ध्यान से देखो आपको समझ में आ जाएगा कि आपको किसमें simple past यूज़ करना और किसमें आपको present perfect यूज़ करना है लास्ट में क्या रहा है ये मत सीखी आपको बहुत सारे लोगों ने बताया होगा आ ये की मातरा आ करहें हुआ वो बिलकुल भी concept नहीं है पूरा खेल दोस्तों ये जो आ आप यूज़ करते हैं अगर आपने कल का यूज़ किया मतलब simple past tense है और अभी का यूज़ किया मतलब just now present perfect का है जब आप कहोगे रवी वहां कल गया या गया था जो भी आपने बोला आप English में कहोगे रवी went there yesterday आप English में बनाओगे रवी went there yesterday लेकिन जब आप कहोगे रवी अभी गया रवी has gone there just now just now रवी has gone there तो ये आपका बनेगा perfect tense में जी है present perfect में बनेगा और ये आपका बनेगा past में simple past में बनेगा तो इस बात को थोड़ा सा आप लोग ध्यान दे तो मैं आप सब को बताना चाहता हूँ कि present perfect tense वहां यूज़ होता है जो काम भी आपने किया ह जैसे मैंने का ये movie देखी या recently I have watched this movie, indoor गयो कभी I have gone to indoor many times, कभी मिले उससे I have made him many times, कभी उसकी मदद किये I have helped him many times, और माली जी आपने कली मदद की, yesterday I have helped him, कली मिला मैं उससे I made him yesterday, कल मतलब past की जितने वी work जो आपने किये last week किये last month किये last year किये, वो सारे work आपके simple past में आप आएंगे जो जिसमें प्रेजेंट वर्यूस कर देंगे जिसमेन का अभी मैंने खाना खाया है, अभी मैंने खाना खाया है, just I have just eaten food now, I have just eaten food now, just now I have eaten food, ये भी आप कह सकते हो, तो ये situation present perfect में है, so you don't need to confuse, आपको बिलकुल भी confuse नहीं होना, सारी चीज़े एक्रिस्टल क आपको सब्सक्राइब करना है, अब अगर जब इसको नेगेटिव करता है, तो नेगेटिव करने में विशेज ध्यान देना, you have to apply did not, and just after did not, you have to use v1 plus object, now this dance would be used, जो काम आपने कल नहीं किया, I didn't go there yesterday, in short this is called didn't, yes, बिलकुल ध्यान देना, इसको शार्ट में आप कहता है, I didn help him, मैंने उसे नहीं पढ़ाया, I didn't teach him, मैंने उसे नहीं देखा, I didn't see him, so this is the way to use didn't and did not, दोनों जो है same meaning को दे रहे है, दोनों जो है same meaning को carry कर रहे है, तो यह आप लोग विशेज ध्यान देंगे, interrogative बनाएंगे, तो did उठके आगया जाएगा, तो यह आपका simple past tense या past indefinite tense भी स्कॉम कहता है, in Hindi it's called Anishit Bhutkal, चलिए, आगे हम लोग देखते है, अगला tense है आपका past continuous tense, जैसा कि नाम में ही चुपा है past continuous, जो भी काम past में हो रहा था, जैसे आपने कहा जब में वहां गया, जब में वहां गया, वह सो रहा था, मान लीजिए आप अपने किसी दोस्त के जब में वहां गया है, तो वह सो रहा था, तो आप इंगलिश में कहा होगे, when I went there, तो इसका structure यह होता है, was and were लगता है, वर्फ के साथ आपको ing लगाना पड़ता है, और object, तो जब में वहां गया है, वह सो रहा था, when I went there, he was sleeping, आप देख सकते हैं, इस तरीके साब इसको जब मैंने उसे कॉल किया, वह खाना खा रहा था, when I called him, he was eating food, तो जो भी काम पास्ट में हो रहा था, कल इस समय में पढ़ा रहा था, on this time yesterday, on this time yesterday, में पढ़ा रहा था, I was teaching, I was teaching, जब आप आए, मैं कूछ कर रहा था, when you came, I was doing something, I was doing something, I don't remember what I was doing, मुझे याद नहीं मैं क्या कर रहाथ, but I was doing something when you came, so आप इसको इसा भी लिख सकते हैं, I was doing something when you came, मैं कूछ कर रहा था, जब आप आए, अब शुरुआत, I was doing something से भी कर सकते हैं, So this is the way to practice, आपको past continuous tense हर उस जगह पर लगाना है जब past में कोई काम हो रहा था, जिसे मान लीजिए आप अपने किसी दोस के घर गए, जब आप उसके घर गए तो आपने देखा वो घर पर नहीं था, ठीक है, और उसकी ममा ने बताया कि वो कहीं और है, तो आप कहोगे, when I went at his home he was not at the home, he was not at the home, and when I went at Ravi's home, I saw that he was talking with him there, और जब मैं Ravi के घर गया तो वो उससे बात कर रहा था, जिस दोस के घर आप पहले गया थे, तो इन शॉर्ट जो भी काम past में हो रहा था, उसके लिए आपको past continuous tense का उप्योग करना है, तो past continuous tense अपने आप में बहुत जादा easy है, आपको wasware के बाद में not लगाना है, interrogative बनाते हैं, तो was और वर को फिर आपको आगे ले लेना है, वही पुराने structures pattern है आपके, in short आपको इसको ज़्यादा से ज़्यादा practice करना है, अब मैं आपको बात करता हूँ, story telling में आपको cases simple past tense की मदद लेनी है, तो IE मैं आपको story telling के बारे में बताता हूँ, फिर में last की जो tense है, उनके बारे में आपको बताऊंगा, तो देखे, story telling करने के लिए आपको सबसे important चीछ पर जिस पर ध्यान देना है, वह है आपका present simple tense, इस पर पूरी story आपके depend करती है, जिसे मान लीजिए आपने किस इस कहा, कि I am just going to recite a story, once what happened, there was a king, the king was very happy in his kingdom, he had two sons, he had two sons, once king went into forest for hunting, he found a lion, उसको एक शेर मिला, तो इस तरीके सा जो भी आप कहानी सुना रहे हो, all the sentences that you are speaking, that you are reciting are actually the part of simple past tense, and here it becomes very important to use V2 in your sentences, इसलिए आप अपने sentence में वाप की second form को use करेंगे, आप चाहे तो इसकी practice के लिए storytelling के लिए सब से best तरीका जो मैं खुद prefer करता हूँ, और अपने students को फिजिकल classes में करवाता हूँ, online classes में बताता हूँ, वो ये कि आप अपने daily routine भी इसमें बोल सकते हैं, अगर मैं आप से अपने जाहेंगे, आप कहेंगे, yesterday, I woke up early in the morning because it was Thursday and on every Thursday I go to temple, that's where, so I woke up early in the morning, then I brushed my teeth, then I got ready to go to temple, then I went to temple at 7 o'clock in the morning with my parents, then I worshipped the God, then I returned my home, then I got ready to go to college, then I went to college at 8 o'clock, you know, to this तरी के जो काम आपने कल किया, just try to practice it, इसको बोलने के कोशिस करो, and remember one thing, while speaking, you have to speak the practical activities that you actually did, what wrongs with the students that they actually speak the sentences that are prepared, and that we don't have to do, और वो हमें नहीं करना है जो prepared हो, हमें वो बोलना है जो हमें बोलते नहीं बन रहा है, तभी तो हमको natural and situational English बोलते हो आएगी, इसलिए कल जो जो काम आपने किया, उसको imagine करिया, और उन सा इसलिए के लिए बोलने की कुशिस करिए, तो आप बहुत अच्छे से अपने अंदर past tense case कह सकते है, problem को दूर कर पाएंगे, past tense students को बहुत ज़्यादा typical लगता है, इसलिए video भी थोड़ा सा lengthy जा रहा है, चलिए, आगे में आपको लेकर चलता हूँ, past perfect tense, past continuous tense, आप सब को सम सबसे पहली तो गलब चीज जो इस्ट्वेंट को पढ़ा दी जाती है, जैसे आप बोलते हैं कि मैंने कल खाना खा लिया था, अब वो इस्ट्वेंट्स विचारा ये जो है, उसको सिखा दिया जाता है, कि आ ये कि मात्रा का थागते ती आ जाता है, तो वो इसा बनाता है, इसको, I had eaten food yesterday, आपको बताना चाहूंगा इस्ट्वेंट ये स्टेटमेंट आपका गलत है, भले उसमें लिया था लिखा है, फिर भी आपको बनाना है, I ate food yesterday, आपको simple past tense में बनाना है, अब पहले तो tense का use समझे कि past perfect tense है क्या, जो काम past में पूरा हो गया था, इसका मतलब य ये sentence अगर आप चाहते हैं कि आप past perfect में बनाया है, तो इसके आगे पीछे कुछ ऐसा आपको बताना पड़ेगा, जो past को ही बताया है, जिसे मैंने कहा, जब उसने मुझे call किया, तो मैंने खाना खा लिया था, उस टाइम पर तक जब तक उसने मुझे call किया था, तो अब इ he called me, when he called me yesterday, अब आपको लिखना है, I had eaten food, जे situation है आपकी, मतलब past perfect tense हर कहीं नहीं use करते आप, अगर कोई भी काम आपने past में किया है, सिर्फ एक ही statement आपने दिया, कि वो गया, he went बोलना है, he had gone नहीं बोलना है, मैंने देखा, I saw बोलना है, I had seen नहीं बोलना है, या तो उसको present perfect में बनाईए, या फिर उसको simple past में बनाईए, लेकिन कभी भी एक statement को past perfect में नहीं बनाएंगे आप, past perfect tense में बनाने के लिए आपको at least two statements, two sentences बोलने होंगे, तभी वो बनेगा, आपके बोलने से पहले ही मैंने बोल दिया, I had spoken before you spoke, आपके वहाँ जाने से पह ये रहा आपका, आपके वहाँ जाने से पहले, ठीके, मैं वहाँ चला गया, तो I had gone there before you went there, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपने past perfect tense को use किया, और before के बाद आपने simple past लगा है, so I just want to tell to all of you कि हर जग है past perfect tense नहीं लगा है, past perfect tense वहीं लगा है, जब आपने कोई काम past में हो चुका था, जब कुछ हुआ, जिसे मैं जब उसके घर गया, वो खाना खा चुका था, when I went at his home, he had already 10 food, जब मैंने उसे call किया तो पहले सी खाना खा चुका था, तो फिर मैंने उसक tense के बारे में तुटी होगी, अगर तुटी है तो comment कर लिए को, yes sir, आज पता चला कि past tense में past perfect tense case सही रूप में यूज होता है, मैं आपके comment को बिलकुल like करूँगा और उसको देखूँगा, चलिए, तो past perfect continuous tense, last का ये जो tense है, ये भी बहुत ज़्यादा important tense है, और इसका आपको याद हो तो मैंने present perfect continuous tense में आपको बताया था, कि ये जो perfect continuous होते है, ये किस situation को बताते है, ये उस situation को बताते है, जहाँ पर कोई काम पूर्ण होने के साथ-साथ वो काम लगाता अभी भी चल रहा है, जैसे माल लीजिए, आपने कहा, मैं दो महीने से आपके sessions देख र for two months, और आप में से काफी सारे लोगों ने बहुत प्यारे-प्यारे comment भी किये, हमारी टीम ने उन में से कुछ लोगों को lucky students के रूप में भी सेलेक्ट किया है, जिनको इस week Sunday वाली class में हम लोग video भी provide करवाएंगे, so I have been watching your sessions for two months, ये आपका statement था, अब इस statement में आपने देख इस tense में इसको बनाना है, तो इस tense में बनाने के लिए आपको सबसे पहली चीज तो मैं आपको बताना चाहूंगा, ऐसा इसमें बोला नहीं जाता है कभी में, कि मैं वहाँ दो महने से जा रहा था, अगर आप कोई past की statements दे रहा है, और past में कोई काम आप कर रहा है, अगर आ कि मैं आप past की सारी घटनाय सुना रहा है, और आपने का कि मैं दो दिनों से वहाँ जा रहा था, I had been going there for two days, जब मैं तीसरे दिन वहाँ गया, when I went there for third day, मैंने पाया, I found कि वहाँ कोई नहीं था, there was no one, you know, तो इस तरीके से ऐसी कोई situation आ रही है, तो वहाँ इस tense को यूज कर ये बहुत ज़्यादा यूज होता है, simple past tense, और दूसरा past continuous tense, इन दो को आप बहुत अच्छे से practice करें, इन दो के साथ साथ आप ये वाले structure को भी अच्छे से अच्छे practice करें, wasware के बाद just was direct object आ जाता है, इसमें वह आपनी लगती है, मैंने पढ़ाई करी, studied, मैं busy था, I was busy, मैं कुछ कर रहा था, I was doing something, आप चाहें तो जोड सकते हैं, जब आए में कुछ कर रहा था, when you came, I was doing something, जब मैं वहाँ था, वो पढ़ाई कर रहा था, when I was there, he was studying, जब मैं उसके साथ था, वो लिख रहा था, when I was with him, he was writing, he was writing, जब मैं अंदौर में था, मैं पढ़ाई कर रह बहुत जादा यूज होती है, इनको अच्छे से आप लोग प्रैक्टिस करें, सब से पहला दो, इसके बाद में आप लोगों को जो है, थोड़ा बहुत प्रैक्टिस ये पास परफेट का बहुत ही कम करना होता है, लेकिन कब करेंगे आप, जब आप किसी सेंटेंस को जूड जैसे जब मैं उसके घर गया, तो मैंने देखा हो खाना खा चुका था, वन आपको पास टैंस पर बैस सारे कॉंसर्प्स आपके क्लियर करके बता हूँ, अगला जो वीडियो में लाँगा और फ्यूचर टैंस पर बैस लाँगा, और अगर आपने प्रेजेंस पर वीडियो नहीं देखा है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप उस वीडियो को जरूर देखें, डिटेल समझें, और अपने सारे कंफ्यूजन को दूर करके अपनी लैंग्विज इंग्लिश को अच्छा सचा इंप्रूब करें, मेरी बेस्ट विशेस आपके साथ है आई विश कि आप बहुत जल्दी बहुत अच्छे सा अपनी लैंग्विज को इंप्रूब करें और अच्छे सा अच्छे अपने आपको सुधार लाएं, इन्ही दुआओं के साथ मैं मिलूँगा अगले वीडियो लेसिन में आपको कुछ अच्छे कॉंटेंट के साथ में